नमस्कार, The India Top देख रहे हैं आप और मेरा नाम शशांक पांडे है। देखिए, सोशल मीडिया पर आपने भी एक वीडियो देखा होगा जिसमें एक मशीन है वो नोट गिन रही है और गिनते गिनते खराब हो गई। वीडियो आपने भी शेयर किया होगा और ये लिखा होगा कि भाई इतना पैसा किसके पास है। तो वो पैसा जो है वो झारखंड की एक IAS अधिकारी पूजा सिंघल का है। पूजा सिंघल के यहाँ कल ईडी का रेड पड़ा और ईडी भी आश्चर्यचकित रह गई उतना पैसा देखकर, जब पैसा गिनने की जो मशीन है वो खराब हो गई। 25 करोड़ रुपए थे, पाँच पाँच सौ के बंडल थे और दो दो हज़ार के। ईडी ने छापेमारी की, लेकिन अब पूजा सिंघल के बारे में जान लेते हैं। दस लाइन है, दस पॉइंट्स ऐसे हैं जो हमने लिखा पूजा सिंघल के बारे में, जो हमने रिसर्च किया। पूजा सिंघल का जन्म जो है वो देहरादून में हुआ। पूजा सिंघल जो है वो गढ़वाल विश्वविद्यालय से अपने शिक्षा प्राप्त करती हैं जो देहरादून में है। और सबसे बड़ी उपलब्धि जो पूजा सिंघल की रही वो 21 साल के उम्र में IAS अधिकारी बन गई, सबसे कम उम्र की IAS अधिकारी। और Limca book of world record में उनका नाम जो है वो भी शामिल हो गया। पूजा सिंघल जो है वो स्कूल से लेकर यूनिवर्सिटी तक टॉपर रही हैं। उनका एम बस यही था कि हमको IAS अधिकारी बनना है और स्कूल से लेकर यूनिवर्सिटी तक हर जगह टॉप करती रही। लेकिन पूजा सिंघल ने इस मामले में भी टॉप कर लिया कि सबसे ज़्यादा पैसा उन्होंने इकट्ठा कर लिया। चलिए अब दूसरी बड़ी चीज़ दिखाते हैं। इनकी एक सबसे बड़ी उपलब्धि जो है वो हजारीबाग में दिखी। हजारीबाग में जब ये काम पर थी, जब ड्यूटी पर थी, तो उस दौरान अलग-अलग गोदामों में छापेमारी की थी जहां पर सरकारी अनाज को रखा गया था। और वहीं दूसरी तरफ शिक्षा से शिक्षा परियोजना के तहत जो बच्चों को किताब दिए जाते हैं, सरकारी स्कूलों में किताब दिए जाते हैं, उसकी बिक्री में हो रहे अवैध तरीके से उसकी बिक्री हो रही थी, उसका भी भांडाफोड़ पूजा सिंघल ने ही किया था। और दूसरी बड़ी विशेषता इनकी ये है कि शारीरिक रूप से अक्षम लोगों का डेटा इकट्ठा करके पहली बार झारखंड में विकलांग सर्वेक्षण करवाया था। तीसरी बड़ी विशेषता ये है कि रिम्स की जो व्यवस्था अभी सुधरी हुई है वो पूजा सिंघल का ही then है कि रिम्स की व्यवस्था जो है वो सुधर गई है। अब पूजा सिंघल जो है अब इनके लव लाइफ में घुसते हैं। जब इनकी जो लव लाइफ शुरू है वहाँ से शुरू होती है और जब इनका शादी होता है, तलाक होता है, दूसरी शादी होती है, उसके बाद पूजा सिंघल जो है आरोपों से घिर जाती है। पूजा सिंघल के पहली पति का जो नाम है राहुल पुरवार। राहुल पुरवार जो है वो झारखंड में ही तैनात है। झारखंड का एक जिला है हजारीबाग, और कहा यह जाता है कि जब हजारीबाग में वो डीसी थे उसी दौरान पूजा सिंघल वहां की एसपीओ हुआ करती थी।
दोनों की दोनों पति पत्नी थे, लेकिन हर छोटी छोटी बात को लेकर इनमें खटपट होते रहती थी और उसके बाद पूजा सिंघल ने अपने पति को तलाक दे दिया। दूसरी जो शादी होती है अभिषेक झा से होती है। अभिषेक झा से इनकी जब शादी होती है तो कहा यह जाता है कि साड़ी खरीदने के दौरान दोनों की निगाहें मिली, प्यार हुआ और उसके बाद शादी हो गई। अब पूजा सिंघल पर आरोपों का दौर शुरू हो गया। पूजा सिंघल पर आरोप लगा कि वो खट्टू में मनरेगा में 18 करोड़ रुपए घोटाले का उन पर आरोप लगा। उसके बाद पूजा सिंघल पर लगातार आरोप लगते रहा। जब झारखंड के मुख्यमंत्री बने हेमंत सोरेन, तो वहां पर जैसे ही वो मुख्यमंत्री बने उनको माइनिंग रेवेन्यूअल उनके नाम पर हो गया, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए कि झारखंड के वो मुख्यमंत्री हैं उनके नाम पर माइनिंग रिन्यूअल कैसे हो गया। और इसमें दिक्कत भी नहीं आई क्योंकि खनन विभाग के मंत्री भी हेमंत सोरेन के थे और खनन विभाग की सचिव पूजा सिंघल थी, तो कोई दिक्कत नहीं हुआ। देखिए, पूजा सिंघल की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि पूजा सिंघल ने मुख्यमंत्री के पत्नी के नाम पर 11 एकड़ की जमीन आवंटित कर दी। अब ये किस लिए आवंटित की, तो आपको बता दें कि हेमंत सोरेन की पत्नी का नाम है कल्पना सोरेन। कल्पना सोरेन का जब जन्मदिन था तो पूजा सिंघल उस पार्टी में शामिल होती हैं और उसके बाद उसी पार्टी में हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन के नाम पर 11 एकड़ की जमीन को आवंटित कर देती है। ये जमीन जो है झारखंड के में ही एक जगह है चानहो, चानहो में ये जमीन है, वहीं पर 11 एकड़ की जो भूमि है वो आवंटित कर देती है उद्योग लगाने के लिए। और देखिए, यही नहीं रुकती हैं पूजा सिंघल। पूजा सिंघल एकदम बहुत बड़े दानवीर बन जाती हैं, दान करते रहती है, सरकारी संपत्ति को दान करते रहती हैं। यहां तक कि मुख्यमंत्री के जो पीए हैं, मुख्यमंत्री के जो प्रेस सलाहकार होते हैं, उनके भी नाम पर माइंस रिन्यूअल हो जाता है। उनकी एक कंपनी है शिव शक्ति ट्रेवल्स, उसके नाम पर भी माइंस रिन्यूअल पूजा सिंघल कर देती हैं। अब पूजा सिंघल के घर रेड पड़ी है और लगभग 25 करोड़ की संपत्ति मिली है। जिस बिस्तर पर वो सोती थी उस पर 8 करोड़ रुपए थे। जिस अलमारी में लोग कपड़े रखते हैं उसमें उसमें 125 करोड़ की संपत्ति के का, कागजात थे, जमीन जायदाद के कागजात थे। अब समझिए कि पूजा सिंघल कितनी बड़ी हस्ती थी। पूजा सिंघल का जो मायके है वो Bihar में पड़ता है, अभिषेक का घर Bihar में पड़ता है। और पूजा सिंघल की दूसरी शादी जो अभिषेक से हुई उसके बाद से पूजा सिंघल जो है वो विवादों में घिर गई। इसके पहले भी पूजा सिंघल जब खट्टू में थी तो उनके ऊपर आरोप लगा था। उसके बाद वो आरोप को खारिज करते हुए पूजा सिंघल आगे बढ़ी तो सबसे बड़ा आरोप लग गया मनरेगा घोटाले का, 18 करोड़ रुपए का घोटाले का ये आरोप लगा पूजा सिंघल पर। उसके बाद पूजा सिंघल के घर जब छापा पड़ा तो 25 करोड़ रुपए मिले और सबसे बड़ी बात कि नोट गिनने वाली मशीन जो है वो भी थक हार के बैठ गई थी, कहने लगी कि अब हमसे नहीं गिना जाएगा, इतना पैसा कौन रखता है। लेकिन पूजा सिंघल पैसा रखने में थक नहीं रही थी। अब सबसे बड़ा ये जो आरोप लगा है, आरोप क्या सिद्ध भी हो गया है, पूजा सिंघल के घर पैसा मिला है। अब Bihar की राजनीति भी गर्म हो गई है। Bihar के, के राजनीतिक पार्टियां जो हैं वो मांग करने लगी है कि Bihar के IAS अधिकारियों के घर भी ऐसे ही छापा पड़े तो उनके घर भी पूजा सिंघल की तरह ही नोट नोटों की बारिश होगी। अब देखने वाली बात यह है कि क्या पूजा सिंघल के घर जिस तरीके से छापा पड़ा झारखंड में, क्या Bihar में भी अब पड़ेगा। सबसे बड़ी बात यह है कि जो पूजा सिंघल स्कूल से लेकर कॉलेज तक टॉपर रही, जो पूजा सिंघल 21 साल की उम्र में IAS अधिकारी बन गई, सबसे कम उम्र की IAS अधिकारी बनी, वो पूजा सिंघल इतनी बड़ी घोटालेबाज कैसे बन गई, बड़ा सवाल है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहें The India Top.